हेलो दोस्टों इंडिया की नमबर वन सेलिंग कार और टो 800 का नेक्स जिनरेशन आने वाला है उसके पिक्स लिख्ट हुएं उसी पे अधारित आपके अपने चैनल आटोमोटिव इंडिया दोरा एक रेंडर बनाया गया जो कि आप देख सकते हैं दोस्टों यहां पर जो डिजाइन हो आपको बॉक्सी देखने को मिलेगा जो काफी अच्छी बात है यहां पर आपको projector headlamps और इसी में आपको DRLs और इंडिकेटर है दोनों देखने को मिलेगा, मतलब bifunction system आपको देखने को मिलेगा, साथ में आपको यहां पर chrome slated grill देखने को मिलेगा, अगर बात करें तो यहां पर fog light भी देखने को मिल जाएगा, जो कि visibility को काफी बढ़ा दे नीचे की तरफ alto की badging और silver color का आपको golden finish के साथ skate plate देखने को मिलेगा, यहां पर side look की बात करें तो side look भी boxy design के साथ आता है, जहां पर 180 mm का ground clearance और 14 inch के alloyables देखने को मिलते हैं, साथ में आपको fender पे light देखने को मिलते हैं, और micro antenna भी देखने को मिल जाता है आगे की तरफ, अ यहां पर आपको new design बिलकुल complete देखने को मिलेगा, गारी काफी ऊची लग रही है, यहां पर आपको पीछे में वाइपर भी देखने को मिल रहा है, साथ में LED टेल लाइट भी देखने को मिल रही है, जो कि overall पीछे का look को काफी sporty बना रही है और premium segment की गारी लग रही है, साथ में आपको वेगनार वाली steering देखने को मिलता है, steering mounted controls के साथ, साथ में पर पीछे की तरफ आपको headrest देखने को मिलेगा, और यहां पर space काफी जाता है, साथ में आपको AC vents भी काफी new design के देखने को मिलते है, यहां पर जो window area काफी बड़ा देखने को मिलता है, यहां पर आपको hybrid technology के कारण काफी जादा mileage और जो 800cc का engine है, उसमें 32 kmpl का mileage देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी प्लस पॉइंट है, साथ में आपे 1000cc का engine आएगा, जो कि से लेडियों से लिया गया है, जो कि 27 kmpl का mileage देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी अच्छी बात होने वाली और आपको काफी versatile गारी देखने को मिलती है, launch day 2022 में है, और प्राइजिंग 3,20,000,000,000 से लेके 4,80,000,000 पढ़ने वाली है, तो यही है दोस्तों आपकी new auto 822 new generation model